गाइस एक्जाम्पल नमबर 33 देख लेते हैं ये भी बागी एक्जाम्पल की तरह एजी है और आपको मेरे पढ़ाने का तरीका तो पता ही है अगर कोई टफ चीज होती है तो भाई मैं उसको भी अशान भास हमें कर देता हूँ तो कुछ टफ नहीं है अपने लिए है सब इजी है इसको सौल करते हैं एक्जाम्पल नमबर 33 अच्छा है हमसा कह रहा है एक टैनिस बॉल को जमीन पर छोड़ा गया अगर आप जमीन पर छोड़ते है तो जमीन के साथ रिबाउंड होती है और फिर थोड़ी सी उपर को और उ अगर बॉल जो है वो फिलोर के साथ देखो आपको बता ना फिलोर के साथ टाच होगी तो कहरा पोइंट जिरो वन सेकिंड तक टाच होती है तो बताओ वाट वाज इट एवरेज एक्सिलरेशन डियूरिंग कॉंटेक्ट तो जब कॉंटेक्ट हो रहा होगा रिबाउंडि तो आपने चार मिटर की हाइट से यह चार मिटर की हाइट थी और यहां से आपने गिराना शुरू किया तो यह अबजेक्ट मतलब यह बॉल नीचे को आकर गिरेगी तो गिरी थोड़ी सी दबेगी रिबाउंड होगी फिर से जंप खाकर उपर जाएगी तो पहले ले ले है डाउनवर्ड मोशन का जिक्र जब डाउनवर्ड मोशन का जिक्र लेते हैं तो इनिचल वैलोसरिटी डाउनवर्ड में कितनी हो जाएगी यू 0 तुमैं यहां को लिख देता हूं यहां गीचा पीच हो जाएगी solution डाइरेक्ट लिखता हूं 4 डाउनवर्ड मोशन डाउनवर्ड मोशन की बाद चल लगी है ठीक है भई आपके पास इनिशल वेलोसिटी गिविन दैट में लिख दो इनिशल वेलोसिटी कितनी दे रही है 0 मिटर पर सेकिंड आपको हाइट पता है यस आप उसको H किया दोगे तो कितनी दे रही है आपको 4 मिटर की हाइट दे रही है जब उपर से नीचे को गिर रही है तो G आपका पिलस का होगा इसकी वेल्यू आपके पास 9.8 मिटर पर सेकिंड स्कॉाइर होती है ठीक है यह आपके पास आचुका है ठीक है इतना सिंपुल सा केस है जब यह नीचे को आ रही होगी मतलब यहाँ पोचेगी ठीक है देखो जब यहाँ पोचेगी तो जब कॉंटेक्ट हो रहा होगा तो फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी तो इस केस में जो फाइनल वेलोसिटी होगी velocity में change देखना होगा तो आप जब यहां से गिरा रहे हो तो आप यहां है तो देखो कि final velocity है कितनी इसकी, तो final velocity निकालने की नहीं है sorry, यहां पर final velocity टकराने से पहले, मैं यह बोल रहा था कि यहां final velocity 0 हो जाएगी नहीं, initial velocity 0 है जब टकरा रही होगी जब रिबाउंडी हो रही होगी तो उसके पास उसकी maximum velocity होगी जो उपर से उसने गेन की होगी तो हम उस final velocity को निकालेंगे यहां पर इसको 0 नहीं लेंगे बिलकुल भी, मुझे अब पता लगा कि यार मुझे acceleration निकालना तो इस चीज को धिहान रखना चाहिए था बिलकुल silly mistake भी नहीं होने चाहिए तो हम क्या करेंगे by using third equation of motion third equation of motion क्या बताती है आप से वो यह कहती है कि V square minus U square यह 2A distance S के बराबर होता final velocity यह भाई, यह मुझे निकालनी है initial velocity कितनी थी यह 0 थी, 0 का square करों का 0 हो जाएगा 2S ही रहेगा A जो है वो G का काम कर रहा है 9.8 और S जो है वो distance है जिसकी value 4 meter है यहाँ पर S की जगा अगर मैं S लिखूंगा तो जादा proper रहेगा क्योंकि मैंने H ही इसको ले रखा, आपके पास कितनी है, 4 meter तो यहाँ से V जो निकल कर आ जाएगा यह आ जाएगा square root 2 into 9.8 into 4 ठीक है यह आपके पास आ चुकी है velocity यह वो velocity है जब object जस टकरा रहा होगा जिस velocity जमीन पर टकरा रहा होगा यह वो वाली velocity है अब rebounding हो गई rebound हो करके थोड़ा सा चुकी यह जो होती है यह rubber की balls होती है थोड़ी सी दबेगी elasticity की वरी से फिर यह बापस जम्प खाएगी तो जब यह दब रही होगी तो उसमें चो time लगा है 0.01 second लगा उसको बाद में देखेंगे फिलहाल दबने के बाद यह उपर को उठी है जब यह उपर को उठेगी तो जाहिर सी बाद है किसी एक fixed velocity के साथ उठेगी और वो velocity इसकी घटती जाएगी घटती जाएगी final velocity हो जाएगी 0 तो it means अगर मैं कहूं for upward motion for upward motion upward motion के निया इसकी initial velocity जिसको आप यू कह रहे हो यू कह रहे हो वो कुछ न कुछ होगी yes उसको आपने यू ही कह रहा है final velocity हो जाएगी 0 meter per second क्योंकि यह गदख आने के बाद उपर जाएगी 3 meter की height gain करेगी 3 meter की height gain करेगी और रुक जाएगी फिर नीचे कुछ जाएगी ठीक है भई तो जहां जाकर रुकेगी वहाँ पर final velocity 0 यू जो है initial velocity है इस condition में g जो होगा वो minus को होगा 9.8 meter per second square ठीक है भई इस case में later suppose किये इसने distance जो है वो h2 travel किये जिसकी value दे रहे है 3 meter तो भाई लगा दो again by using by using third equation of motion लगाओ भी लगाओ third equation of motion लगाओगी तो आप क्या काओगी V square minus U square is equal to 2GH2 final velocity कितनी है 0 है initial velocity कितनी है U square है 2G G कितना 9.8 है H2 कितना है यह है 3 लेकिन minus का लगाओगे क्योंकि g जो है वो negative है तो minus यहाँ आजाएगा इस वाले minus से यह वाला minus कड़ जाएगा आपके पास जो आजाएगा वो आजाएगा u square is equal to 2 into 9.8 into 3 यहाँ से u square को अगर square खतम करेंगे तो यह root में चला जाएगा 2 into 9.8 into 3 तो यह आपके पास आचुकी है final velocity यह फिर आप यह कहेंगे rebound के बाद जो दूसरी velocity थी अब आपसे पूछ रहा है यह आगए meter per second में आपसे पूछ रहा है कि भाई rebound से पहले कुछ velocity थी rebounding के बाद कुछ velocity हो गई तो जब rebounding हो रही होगी उसमें timing लगी 0.01 second तब बताओ भाई average acceleration कितना आएगा तो उन दोनों वेलोसिटी का डिफरेंस आपको पता ही है आप क्या कहोगे at rebounding rebounding जब हो रही होगी at rebounding rebounding जब rebounding हो रही होगी time taken बताओ rebounding में time कितना लिया गया है बो लिया गया 0.01 second यह लिया गया है then average acceleration कितना हो जाएगा average acceleration होता है change in velocity change in velocity upon time यह फिर change in time change in velocity का मतलब क्या होता final velocity minus initial velocity लेकिन जब हम change लेते हैं velocity का है तो हम direction का भी proper दिहान रखते हैं जो पहली वाली velocity थी वो नीचे की तरफ को थी लेकिन दूसरी वाली यह वो ऊपर की तरफ को है तो final अगर आप ऊपर को ले रहे हो तो भाग initial नीचे को जा रही है तो उसको negative sign के साथ ऊपर ले लोगे तो आप को कि final velocity कितनी थी आपके पास root 2 into 9.8 into 3 minus initial velocity but initial velocity की direction थी नीचे को लेकिन अगर उसको आप minus का ले लोगे तो भो भी अपर डायरेक्शन वा जाएगे तो negative sign के साथ उसको भी दिखा दो क्योंकि आप जब भी change निकालता हो भाई same direction में निकालता हो velocity में तभी आपका acceleration आता है ठीक है भाई? I hope आपने यह वाली बात मेरी समझ ली होगी change in velocity upon change in time time कितना? 0.01 second बस इसको solve कर लो solve कर लोगो तो यह आडिया है का आपके पास 2 into 9.8 into 3 minus minus plus इसको देखोगे तो 2 into 9.8 into 4 upon 0.01 second जब आप इसको solve कर रहेंगे तो solve करकर direct answer लिख देता हूँ 1650 की something इसका answer है इसका 1650 meter per second 1652 meter per second इसको आया है यह है आपके पास average average acceleration बस इसको आपको solve कर ले ना concept पूरा का पूरा discuss कर चुक हूँ मैं आपसे उसको आपको समझना ता अच्छे से वो आप समझ चुके हैं बस आपके पास अब यह calculation बचती है simple सी बाती उपर से गिरी तो उसके पास final velocity कुछ होगी rebound हुई body time लगा 0.01 second फिर वो उपर को आई तब वो किसी एक fix velocity के साथ उपर को डेगी change in velocity देख लो आपके पास acceleration यहां से निकल जाएगा rebound हुए न बोडी के पास